नमस्कार भाइयों, कैसे हैं आप सब। अभी हम लोग बिहार पुलिस के लिए इतिहास के एक ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिससे एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जाता है। देखिए, बिहार पुलिस के एग्जाम में इतिहास के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक है जिससे बार-बार प्रश्न पूछा जाता है। जैसे हो गया आपका कांग्रेस अधिवेशन, भारतीय राष्ट्रीय प्रमुख युद्ध जो, जो हुआ उसके बारे में, प्रमुख नारा हो गया, मौर्य वंश हो गया, उसके बाद गौतम बुद्ध हो गया, महावीर हो गया, सिंधु सभ्यता हो गया, उसके बाद मुगल काल हो गया। ये सब ऐसा टॉपिक है, इससे बार-बार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए उसी में से हर एक एक टॉपिक को पढ़ाने का काम कर रहे हैं। और दम निफिक्र रहना है, ये जो पढ़ा रहे हैं इसका आपको पीडीएफ भी क्लास के एकदम 30 मिनट या 35 मिनट के बाद जो कमेंट में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिए हैं वहां पर आपको मिल जाएगा। इसलिए जो साथी मेरे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और कुछ लोग सोच रहे हैं कि एग्जाम डेट आएगा, एक के बाद धाए दे क्लास करेंगे या धाए दे रिजल्ट देकर धाए दे वर्दी ले लेंगे। ये ध्यान रखिए, अभी जो भी लोग कंटिन्यू रूप से क्लास नहीं कर रहे हैं उनका रिजल्ट होना असंभव है, क्योंकि आपको एग्जाम डेट आने के बाद मात्र 10 से 12 दिन का समय मिलेगा और 10 से 12 दिन में आप कुछ नहीं कर सकते हैं। इसलिए हम सप्ताह में अभी 3 दिन क्लास दे रहे हैं, 3 महत्वपूर्ण टॉपिक का, इसलिए उस क्लास को लेते चलना है। एग्जाम डेट के बाद आपको इस क्लास को एक दिन में 2 से 3 क्लास कर देंगे या कंटिन्यू रूप से कर देंगे। और एग्जाम डेट से संबंधित हमें बार-बार अपडेट वीडियो देने पर कुछ लोग गलत कमेंट करते हैं, करने दीजिए, मेरा काम है आपको मोटिवेट करना। जब तक आप मोटिवेट नहीं रहिएगा तब तक आप पढ़ाई नहीं कर सकते। उस वीडियो का मेन उद्देश्य रहता है कि आपको मोटिवेट करना, पढ़ाई के प्रति जागरूक करना। चलिए अब हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग जो महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ेंगे ये है आपका गुप्त वंश। कुछ कम दिखाई दे तो उसका टेंशन नहीं लेना है, स्मार्ट बोर्ड नहीं है लेकिन स्मार्ट कंटेंट जरूर है। इसका पीडीएफ आपको व्हाट्सएप ग्रुप का जो कमेंट में लिंक है वहां पर मिल जाएगा। पहला है कि गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे। ठीक, कोई भी वंश के बारे में पढ़िएगा तो किसी भी वंश को पढ़ने से पहले उसका पहला संस्थापक ही जाना जाता है। तो गुप्त वंश के संस्थापक आपके श्री गुप्त हुए। पूछे कि डायरेक्ट पूछ देता है कि गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे, तो श्री गुप्त हुए। और ये ध्यान रखिएगा एग्जाम में कभी अगर इजी क्वेश्चन आप 4 से 5 क्वेश्चन छूट जाता है तो आपको रिजल्ट करने में बहुत प्रॉब्लम होगा, क्योंकि इजी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। हार्ड छूट रहा है इसका अर्थ सबका छूट रहा है, अगर इजी छूटा अगर तो समझिए कि आपका छूट रहा है।
अगला है कि श्री गुप्त का उत्तराधिकारी, मान लीजिए श्री गुप्त गुप्त वंश के संस्थापक हैं, उनके भी कोई उत्तराधिकारी जरूर हुए, तो वो कौन थे? घटोत्कच जो थे वो श्री गुप्त जी के उत्तराधिकारी बने। अगला है कि गुप्त वंश का प्रथम महान सम्राट कौन बने, यानी गुप्त वंश के प्रथम महान सम्राट के बारे में अगर नाम आएगा तो बोलिएगा चंद्रगुप्त फर्स्ट जो थे वो गुप्त वंश के प्रथम महान सम्राट थे। इस क्लास को अंत तक सुनना है, जब तक सुनिएगा नहीं किस टाइप से क्वेश्चन घुमाकर पूछा जाता है, केवल पीडीएफ ले लेने से काम भी नहीं चलने वाला है। अगला है गुप्त वंश में महाराज धीराज की उपाधि किसने पाया? ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है कि गुप्त वंश में जो भी चीज अंडरलाइन कर रहे हैं रेड से, समझिए वही मेन पॉइंट है। गुप्त वंश में महाराज धीराज की उपाधि किसको दिया गया? तो बोलिएगा चंद्रगुप्त जो प्रथम थे उसे गुप्त वंश में महाराज धीराज की उपाधि दी जाती है। अगला है चंद्रगुप्त प्रथम, इस नाम में कभी कंफ्यूज नहीं होइएगा, ये चंद्रगुप्त ये भी प्रथम ही है। कभी चंद्रगुप्त प्रथम पूछे, चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी यानी उसके स्थान पर कौन आया, तो बोलिएगा समुद्र गुप्त आए। अगला है समुद्रगुप्त, कौन? समुद्रगुप्त के दरबारी कवि कौन थे? तो बो-, बोलिएगा हरिसेन। क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि हरिसेन किसके दरबारी कवि थे, तो बोलिएगा समुद्रगुप्त का। अगला है चंद्रगुप्त सेकंड लिखा है, देखिए यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर फर्स्ट था, यहाँ पर है चंद्रगुप्त सेकंड के शासन काल में चीनी बौद्ध यात्री भारत आया। कौन आया? चंद्र फाहियान था। क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि फाहियान किसके शासन काल में भारत आया, तो बोलिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय या सेकंड। अगला है साब कौन था? साब कौन था, ये क्वेश्चन आप नाम पहला बार सुने होंगे। साब कौन था, तो बोलिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय का राजकवि था। साब कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय का राजकवि। अगर बोले कि चंद्रगुप्त द्वितीय का राजकवि कौन था, तो बोलिएगा शाक्य। अगला है नालंदा विश्वविद्यालय, आपको नाम सुने होंगे जो बिहार के होंगे, बिहार का अधिकतर लोग हैं, बिहार पुलिस का है तो नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी का भी नाम सुने होंगे, अब उसको चालू किया गया है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा किया जाता है, तो कुमार गुप्त के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किया जाता है। क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। कुमार गुप्त फर्स्ट का उत्तराधिकारी कौन हुआ, तो स्कंद गुप्त जो थे वो कुमार गुप्त फर्स्ट के उत्तराधिकारी बने।
अगला है गुप्त साम्राज्य का सबसे बड़ा प्रादेशिक इकाई। ठीक, गुप्त साम्राज्य अपने सबसे बड़े प्रादेशिक इकाई को क्या बोलता था? तो बोलिएगा कि देश बोला जाता है। गुप्त साम्राज्य की सबसे बड़ी प्रादेशिक इकाई को देश बोला जाता है। अगला है अंतिम गुप्त शासक कौन थे? तो अंतिम गुप्त शासक आपका विष्णु गुप्त था। क्वेश्चन पूछे कि गुप्त वंश की स्थापना किसने किया? तो बोलिएगा श्रीगुप्त। अगर पूछे कि अंतिम गुप्त शासक कौन थे तो बोलिएगा विष्णु गुप्त। ग्राम समूह यानी ग्राम स्तर पर समूहों की सबसे छोटी इकाई, देखिए यहाँ पर पूछा गया है सबसे बड़ी इकाई, यहाँ पर पूछा गया सबसे छोटी इकाई को क्या कहा जाता है? पेठ कहा जाता है। क्वेश्चन पूछे पेठ किसे कहा जाता है? प्रदेश की सबसे बड़ी इकाई, ग्राम समूहों की सबसे बड़ी इकाई, ग्राम समूहों की सबसे छोटी इकाई आप आंसर में मारिएगा ऑप्शन में। अगला है गुप्त काल में भू राजस्व कुल उत्पादन का एक बटा चार भाग से एक बटा छह भाग हुआ करता था। लिखा है कि गुप्त काल में भू राजस्व कुल उत्पादन का एक बटा चार भाग से एक बटा छह भाग हुआ करता था। भू राजस्व का अर्थ हो गया कि यानी कि आप लोग का जो खेत होता है कर्मचारी के द्वारा जो रसीद कटाते हैं यानी जमीन के जो टैक्स देते हैं उसे ही भू राजस्व बोला जाता है। गुप्त सम्राट वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। गुप्त के जितने सम्राट थे वो सब किसके अनुयायी थे? तो बोलिएगा वैष्णव धर्म। अजंता की गुफाएं बौद्ध धर्म के से संबंधित है। बौद्ध धर्म के किस शाखा अगर पूछे तो बोलिएगा महायान। बौद्ध धर्म के किस शाखा तो बोलिएगा महायान। अगला है गुप्त राजाओं की शासकीय भाषा क्या था? तो बोलिएगा गुप्त राजाओं का शासकीय भाषा आपका संस्कृत हुआ करता था। भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है? तो भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग गुप्त काल को कहा जाता है। भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है? तो बोलिएगा गुप्त काल। अगला है कि मंदिर बनाने की कला का जन्म गुप्त काल में होता है। मंदिर जो हम लोग देखते हैं उसे बनाने की जो कला है वो कब होता है? गुप्त काल में होता है। चंद्रगुप्त सेकंड ने चांदी के सिक्के कब चलाए? शकों पर विजय के उपलक्ष्य में चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा चांदी का सिक्का चलाया जाता है। ये था आपका गुप्त वंश। मेरे पढ़ाने का एक ही टेक्निक होता है, जिस टॉपिक से एग्जाम में आपका प्रश्न पूछा जाता है उस टॉपिक का पूरा खोलकर ऑपरेशन कर देना, ताकि उस टॉपिक से अगर प्रश्न पूछे तो आपके एग्जाम में किसी भी कीमत पर नहीं छूटे। मेरे भाई आप सब पढ़िए, एकदम किसी भी एग्जाम डेट के ज्यादा चक्कर में मत पढ़िए। एग्जाम डेट से संबंधित वीडियो डालने का मेन उद्देश्य होता है आपको मोटिवेट करना। एग्जाम आपका बहुत जल्द होगा, ज्यादा समय नहीं मिलेगा, इसलिए क्लास वाले वीडियो को भी उतना ही महत्वपूर्ण महत्व दीजिए जितना आप एग्जाम डेट वाले वीडियो। एग्जाम डेट से संबंधित अगर कोई वीडियो डालते हैं तो 20, 22, 25, 30 हजार लोग देखते हैं और क्लास वाले 5000। क्या सिस्टम है? इसलिए जो लोग पढ़ रहे हैं उनका रिजल्ट।